दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है जून 2023 का रिजल्ट 75% बच्चे जो हैं वो फेल हुए हैं। पता है कारण क्या है? मेन मेन कारण है बच्चों एक प्रॉपर स्ट्रेटजी का नहीं होना। तो आज की वीडियो में बात करने वाला हूं स्ट्रेटजी फॉर दिसंबर 2023। यहाँ पे मैं हर एक सब्जेक्ट की, चाहे वो अकाउंट्स की हो, चाहे वो लॉ बीसीआर की बात करूं, चाहे मैं मैथ्स स्टैट एलआर की बात करूं या इको बीसीके की बात करूं, मैं इन चारों सब्जेक्ट्स की आपको स्ट्रेटजी बताऊंगा डिटेल में। तो आज की इस वीडियो में बच्चों वो स्ट्रेटजी बताने वाला हूं जो आपको एक बार में पास करा देगी। वीडियो को अंत तक देखना ना भूले बच्चों, और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक जरूर शेयर करें। अब बता रहा हूं मैं सब्जेक्ट वाइज आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। सबसे पहले मैं बात करूं अकाउंट्स की। अकाउंट्स के अंदर बच्चों आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए ध्यान रखना। अकाउंट्स की अगर मैं बात करूं तो ऐसे चैप्टर जो आपने स्ट्रांगली प्रिपेयर करने है ना, वैसे आप जो कर रहे हैं वो तो चलो कर रहे हैं एक तरफ, बट जो चैप्टर्स आपने स्ट्रांगली प्रिपेयर करने वो कौन कौन से चैप्टर्स हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो अकाउंट्स के अंदर सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो बच्चों इसके अंदर आपने करना है फाइनल अकाउंट्स, ठीक है। दूसरे चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो यहां पे आपने करना है मेरे बच्चों पार्टनरशिप अकाउंट। तीसरा आता है हमारा एनपीओ। बच्चों ये अगर मैं तीन चैप्टर की बात करूं तो इस चैप्टर का जो वेटेज है इन तीनों चैप्टर का ये है आपका थर्टी टू फोर्टी मार्क्स। इसके बाद आ जाइए बच्चों आप लोग नेक्स्ट, चौथा आपने जो तैयारी करनी है वो करना है आपने कंपनी अकाउंट। ये आपका आता है मेरे बच्चों 10 से 15 मार्क्स का। तो यहां पे आपके अगर मैं बात करूं, मोटा मोटी अगर मैं बात भी करूं तो आसानी से आप यहां पे 50 मार्क्स जो हैं आप ला सकते हैं। ये वो चैप्टर्स हैं जो आपने स्ट्रांगली प्रिपेयर करने हैं। अब अकाउंट्स का तरीका जब आपके ये चैप्टर्स प्रिपेयर हो जाएंगे, इसके बाद ध्यान रखना ICAI मॉड्यूल जो है आपका वही सब कुछ है, उसके इलस्ट्रेशन, क्वेश्चन सब कुछ। जिनके पास हमारी परफेक्ट प्रैक्टिस बुक है उनको ICAI मॉड्यूल करने की जरूरत नहीं है, वो परफेक्ट प्रैक्टिस बुक भी कर लें, that is more than sufficient. क्योंकि परफेक्ट प्रैक्टिस बुक एकमात्र ऐसी बुक है जिसके अंदर आपका इलस्ट्रेशन हो, चाहे उसके अंदर मैं अगर पास्ट ईयर क्वेश्चंस की बात करूं या उसके अंदर मैं आपके आरटीपीस के क्वेश्चन की बात करूं या मॉक टेस्ट पेपर क्वेश्चन की बात करूं, सब कुछ आपको अवेलेबल है। तो ये चीज आपने करना है जो मैंने आपको इसके तरीके बताए। अब बात करते हैं बच्चों हम लॉ एंड बीसीआर की।
लॉ एंड बीसीआर में आपने क्या क्या करना है सर? सर लॉ ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें बहुत परेशान करता है, तो मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा, सिंपल सिंपल बोल रहा हूं, आपने बस वो ध्यान रखना है। सबसे पहले सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, ठीक है, ये आपने करना है। उसके बाद बच्चों आप आ जाइए इसके अंदर जो सबसे इजी चैप्टर्स हैं ये सारे बता रहा हूं मैं आप लोग को, एलएलपी, ठीक है। और इसके बाद आपने करना है इसके अंदर पार्टनरशिप एक्ट, ठीक है। ये सारी चीजें आपने करनी है। ये तीन सबसे इजीएस्ट चैप्टर हैं, अगर इनको आप तैयारी करने भी बैठो ना, तीन से पांच दिन के अंदर विथ राइटिंग प्रैक्टिस आप आसानी से कर सकते हैं। ये आपका कंटेन करता है बच्चों 50%, that is 30 marks, 30 marks, क्योंकि आपको पता है जो लॉ है वो आपका 60 मार्क्स का आता है। तो ये तीन चैप्टर बहुत ही इजी चैप्टर है, यहां से आप आसानी से 30 मार्क्स गेन कर सकते हैं मेरे बच्चों, है कि नहीं है? ये वो चैप्टर बता रहा हूं जो आपने स्ट्रांगली प्रिपेयर करने हैं। आगे आते हैं बीसीआर। अब बीसीआर की अगर मैं बात करूं तो बीसीआर को हल्के में मत लेना, ठीक है। बीसीआर अगर आप करके जाते हैं तो एक आपका अच्छा मार्क्स आ जाता है लॉ और बीसीआर के अंदर। बच्चे इसको प्रैक्टिस नहीं करते हैं, एग्जाम होने के दो दिन तीन दिन पहले ही प्रैक्टिस करते हैं, तो ऐसी गलती मत करना। कैसे प्रैक्टिस करना ये मैं बता रहा हूं, पहले मैं कुछ चैप्टर्स के नाम यहां पे लिख दूं। इसके अंदर सबसे पहले बच्चों आपने करना है कम्युनिकेशन। ये आपका जो आता है ये एट टू टेन मार्क्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद बच्चों आता हूं नेक्स्ट, नेक्स्ट आपने करना है नोट मेकिंग, ठीक है। नोट मेकिंग ये आपका हो जाएगा फाइव मार्क्स। उसके बाद बच्चों आ जाइए तीसरा, sir active and passive voice, active and passive voice, ये है आपका फोर मार्क्स। उसके बाद आखिरी प्रिसाइज राइटिंग, ये आपकी अगर मैं बात करूं तो ये भी है आपका फोर मार्क्स। तो अगर देखो मैं मोटा मोटी बात करूं तीस मार्क्स आपके यहाँ पे लॉ पे हो गए, और यहाँ पे अगर मैं बात करूं आठ और पांच तेरह, तेरह चार सत्रह और सत्रह चार इक्कीस, है ना, तो यहाँ पे आपके इक्कीस आ गए। तो तीस और इक्कीस आपके कितने हो गए, फिफ्टी वन। देखो ये वो चैप्टर हैं जिनको आपने स्ट्रांगली प्रिपेयर करना है। लॉ के अंदर तो ऐसे ध्यान रखना कि डेली राइटिंग प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं चलेगा कि आप एक दिन कर रहे हो हो जाएगा। इसके अंदर ध्यान रखना बच्चों, लॉ के अंदर आपकी डेली सब नोट डाउन करो, इसलिए मैं नोट डाउन इसलिए कर रहा हूं ताकि आप नोट डाउन कर सके, एक एक चीज आपके दिमाग के अंदर बैठ सके। मैं पहले भी लिख सकता था। डेली राइटिंग प्रैक्टिस करनी है बच्चों। और बात करूं बीसीआर की, इसमें ऐसा करना, जो भी आप नोट मेकिंग कर रहे हैं या कम्युनिकेशन जो एक्टिव वॉइस या प्रीसिस राइटिंग कर रहे हैं, ये अल्टरनेटिव डेज में करिए, या मान लो हफ्ते में तीन दिन, ठीक है, थ्री डेज आप कोई सिलेक्ट कर लो, ज्यादा टाइम नहीं लगा, हाफ एन आवर के अंदर आपका ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा राइटिंग, ठीक है। हफ्ते में तीन दिन आपने ये देना है। बट लॉ के केस में डेली आपको राइटिंग प्रैक्टिस चाहिए चाहिए। मान लो तीन क्वेश्चन उठा लिए, उसको समझ लिया, याद कर लिया, लिख लो, ये डेली करना है आपने। तो ये है बच्चों हमारा लॉ एंड बीसीआर सब्जेक्ट की स्ट्रेटजी किस तरीके से आपने तैयार करना है, कौन से चैप्टर आपने स्ट्रांगली प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट आता हूं बच्चों मैथ्स, स्टैट एंड एलआर, दुखती दर्द। इसके अंदर सबसे पहले मैं मैथ्स की बात करूं, मैथ्स के अंदर मैं एक ही चैप्टर बोल रहा हूं आपको, सिर्फ टाइम वैल्यू ऑफ मनी। ये वो चैप्टर है जिसका वेटेज सबसे ज्यादा है बच्चों। यहां से आपको सीधा सीधा 12 टू 16 मार्क्स तक क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, तो इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है, ये करना है। इसके बाद बच्चों आप आ जाओ लॉजिकल रीजनिंग एलआर। एलआर जो है आपका, ये सीधा सीधा मैं अगर बात करता हूं यहाँ पे क्या है, 20 मार्क्स फ्री के मार्क्स है भाई ये, ठीक है, फ्री के मार्क्स है ये, ये आराम से कर सकते हैं। स्टैट के अंदर सर, स्टैट के अंदर मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी बहुत easy chapter, measure of dispersion, ठीक है, उसके बाद कोरिलेशन, ये सारे फॉर्मूले बेस्ड हैं, कोरिलेशन एंड रिग्रेशन मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, आपने फुल फॉर्म में लिखना है, ठीक है, कोरिलेशन एंड रिग्रेशन। उसके बाद आ जाओ स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डेटा, और उसके बाद आ जाओ मेरे बच्चों इंडेक्स नंबर। ये जो मैंने आपको बताया स्टैट्स के चैप्टर, ये पता कितना मार्क्स कंटेन करते हैं, ये आपका थर्टी मार्क्स, कितना थर्टी मार्क्स, देखो तो थर्टी ये हो गया, ट्वेंटी मैं एलआर लेता हूं तो फिफ्टी हो गया, और मैं यहां से चलो दस नंबर वहां से ले लेता हूं टाइम वैल्यू ऑफ मनी से, तो ये आपका टोटल जो हो गया मेरे बच्चे थर्टी ट्वेंटी फिफ्टी और सिक्सटी, तो साठ नंबर कहीं नहीं गए। क्यों घबराते हो? मैंने मैथ्स के तो और चैप्टर बोले ही नहीं, स्टैट्स के अंदर प्रोबेबिलिटी छोड़ दी, थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन छोड़ दिया, तो बस इतने ही चैप्टर अगर आप अच्छे से करते हैं ना, आराम से पास हैं। बट ध्यान रखना, जब आपके कंसेप्ट क्लियर होते हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस जरूर करना है। इसमें तो कम से कम डेली बेसिस में जो नॉन मैथ्स बैकग्राउंड के बच्चे हैं, कम से कम जब आपका चैप्टर क्लियर होता है दो घंटे कम से कम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो भी डेली। और जो मैथ्स बैकग्राउंड के हैं उन्हें कम से कम एक से डेढ़ घंटा डेली क्वेश्चन प्रैक्टिस करना पड़ेगा।
ठीक है। बाकी जो मैथ्स बैकग्राउंड के हैं वो तो सारे ही करेंगे, तो बाकी तो आप कर ही रहे हैं, बट मैं वो चैप्टर्स बता रहा हूं जो आपने स्ट्रांगली प्रिपेयर करना है। अब आता है हमारा paper number 4, economics and BCK. इसके अंदर बच्चों आपने क्या करना है, देखो सिंपल, इको के अंदर ज्यादा बच्चे बर्डन होने की तो जरूरत होती नहीं इतना, है ना, तो इतना पेन लेने की जरूरत नहीं है। इसमें सिर्फ चैप्टर नंबर 2 है आपका theory of demand and supply, और चैप्टर नंबर 3 है theory of production and cost, ठीक है। ये दो चैप्टर्स की बच्चों अगर मैं वेटेज की बात करूं तो यहां से सीधा सीधा आपका 21 से 24 मार्क्स देखने को मिलते हैं। बहुत बड़ी बात है भाई, 21 से 24 मार्क्स। उसके बाद चैप्टर नंबर 5 है आपका बिजनेस साइकिल, बिजनेस साइकिल, यहां से आपको 9 से 12 मार्क्स को देखने को मिलते हैं क्वेश्चंस, ठीक है, 9 से 12 मार्क्स। तो ये तो हो गया हमारा इको वाला पार्ट। अब मैं बीसीके की अगर बात करूं तो बीसीके में 3 चैप्टर कर लो। चैप्टर नंबर 1, ठीक है, सभी का वेटेज सेम है यहाँ पे। Chapter number 1 that is introduction to business and commercial knowledge, ठीक है। उसके बाद कर लो इसमें chapter number 3 business organisation, और एक कर लो चैप्टर नंबर 6 बिजनेस टर्मिनोलॉजीज। ये 3 चैप्टर कर लोगे सफिशिएंट है। तो 14 6 20, लगभग 20 मार्क्स का यहां से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं बच्चों। तो अगर इको बीसी के मैं मोटा मोटी बात करूं तो यहां से अगर मैं 20 लेता हूं, यहां से 10 30 और ये 20 50, तो 50 देखो यहां से अपने आप आ गए। बस अब इसमें क्या करना है, जैसे ही आपके कंसेप्ट क्लियर होते हैं ICAI मॉड्यूल के पीछे जो क्वेश्चंस गिवन है वो जरूर करना है इसके केस में, ठीक है, इसके केस में वो आपको जरूर करना पड़ेगा। और जिनके पास परफेक्ट प्रैक्टिस बुक है तो ICAI मॉड्यूल करने की जरूरत नहीं है, बस वही कर लो, है ना। टोटल जो क्वेश्चंस है उसके अंदर 800 से लेकर 850, दैट 850 तक क्वेश्चंस हैं इको बीसीके को मिलाकर, बस वो करना, that is more than sufficient. तो चलिए बच्चों एक समराइज वे में हम देखें क्या क्या हमने देखा। तो बच्चों हमने देखा कि जो अकाउंट्स के अंदर है, अकाउंट्स के अंदर आपके लगभग 50 मार्क्स आ रहे हैं। उसके बाद बात करूं लॉ एंड बीसीआर की, इसके अंदर भी हमने क्या देखा, लगभग 50 मार्क्स आपके आसानी से आ रहे हैं। उसके बाद करूं paper number third maths stat and LR, इसके अंदर 60 मार्क्स। और अगर मैं बात करूं मोटा मोटी इको एंड बीसीके के अंदर, इसके अंदर भी हम लोग देख चुके हैं क्या 50 मार्क्स। ये वो चैप्टर्स हैं जो आप लोगों ने स्ट्रांगली प्रिपेयर करना है, ये ध्यान रखना है। बाकी जो आप कर रहे हैं, जो आपको इजी लग रहे हैं वो आप कर सकते हैं, ये तो करने ही करने हैं। तो यहाँ पे खुद अगर मैं टोटल करता हूं तो आपका देखो यहाँ पे दो सौ दस, तो ये 210 मार्क्स that means आराम से आप पास हो रहे हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं कि इस स्ट्रेटजी को हर एक बच्चा फॉलो करेगा और दिसंबर का जो अटेम्प्ट है वो एक बार में निकालेगा। क्लियर है बच्चों? और जो दिसंबर का अटेम्प्ट है वो आराम से निकालेगा। जाते जाते बच्चों बता दूं, ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी लॉन्च करने जा रहा है नया बैच जो कि 18 अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। इस बैच के अंदर आपको बिल्कुल स्क्रैच से पढ़ाया जाएगा, हर टाइप के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए जाएंगे ताकि आप दिसंबर अटेम्प्ट आराम से निकाल सके। मिलते हैं बहुत जल्द और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री श्याम।